देश की मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने आज देश में बढ़ती हुई विभिन्न समस्याओं के संदर्भ में एक प्रेस वार्ता को संबोधित किया। इस अवसर पर बोलते हुए कांग्रेस नेता गौरव वल्लभ ने कहा कि आज रुपया डॉलर के मुकाबले निम्नतम स्तर पर पहुँच चुका है, वहीं देश में मुद्रास्फीति सात प्रतिशत तक बढ़ी है। जून में बेरोजगारी की दर जहाँ सात दशमलव आठ प्रतिशत रही है, वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में यह आठ प्रतिशत को भी पार कर चुकी है। कांग्रेस नेता ने इस अवसर पर सरकार से मांग की कि महँगाई से उबरने की योजना के संबंध में कुछ बताया जाए और साथ ही यह भी आह्वान किया कि मध्यम और निम्न वर्गीय परिवारों को मदद मिले। क्या रहा कांग्रेस नेता का पूरा संबोधन, आप सुने DID news के माध्यम से।
आज एक बहुत महत्वपूर्ण विषय लेकर हम आपके सामने उपस्थित हुए हैं और जो हमारा मूल शीर्षक है आज की प्रेस वार्ता का, वह है ये जो सात का अंक है, ये भारत सरकार और मोदी जी के साथ चिपक चुका है। अगर हम बात करें मुद्रास्फीति महँगाई की दर जो कल जिसकी घोषणा हुई वो सात दशमलव ज़ीरो एक प्रतिशत। अगर हम बात करें कि बेरोजगारी की दर सीएमआईई ने निकाली वो सात दशमलव आठ प्रतिशत। अगर हम बात करें एक जनवरी से लेकर अब तक रुपये में कितना हाश हुआ, रुपया कितना डेप्रिशिएट हुआ, तो वो सात प्रतिशत। एक जमाना था, हमारे साथ भी सात का अंक चिपका था 2004 से 14, पर हमने उसको चिपकाया था जीडीपी की विकास दर में। हमारी जो एवरेज ग्रोथ रेट है 2004 से 14 वो सात प्रतिशत से ज़्यादा रही थी। हमने भी सात को लिया था, पर वो लिया था हमने देश की जीडीपी विकास दर में, महँगाई की दर में नहीं, रुपये के हाश में नहीं, जो बेरोजगारी की दर में नहीं। मैं कुछ आंकड़े लेके आया हूं और ये सारे आंकड़े भारत सरकार ने जो कल अपनी प्रेस विज्ञप्ति जारी की उसमें से लिए हैं। देश ने पिछले महीने जून 2022 में बेरोजगारी की दर देश में सात दशमलव आठ प्रतिशत थी और 25 लाख 25 लाख लोगों ने अपनी नौकरी सिर्फ जून 2022 में खोई है। ये मैं नहीं कह रहा, ये सीएमआईई का आंकड़ा है कि 25 लाख लोगों ने सिर्फ एक माह में अपनी नौकरी खोई है। उसके जब नौकरी खो रही है, लोगों की लगातार नौकरी जा रही है, उसमें आग में घी का काम कर रहा है लगातार बढ़ता हुआ महँगाई दर। महँगाई दर लगातार पिछले 33 महीनों से अगर मैं बात करूं तो रिजर्व बैंक का जो मीन टारगेट है चार प्रतिशत, उससे ज़्यादा है। और पिछले छह महीने से महँगाई की दर रिजर्व बैंक की जो अपर लिमिट है छह प्रतिशत, उससे लगातार ज़्यादा चल रही है। जब रुपया डेप्रिशिएट करता है सात प्रतिशत लास्ट सिक्स मंथ्स में, रिटेल इन्फ्लेशन लगातार सात प्रतिशत से ज़्यादा बना हुआ है, अप्रैल में, मई में, जून में लगातार सात प्रतिशत से ज्यादा बना हुआ और बेरोजगारी की दर लगातार सात प्रतिशत से ज्यादा और बढ़ती जा रही है साल महीने दर महीने। और ये सारे जो डाटा पॉइंट्स हैं, ये इन डाटा पॉइंट्स के बावजूद BJP government is in deep slumber, वो कोई इस पे बात नहीं कर रही। प्रधानमंत्री जी, आपका लोगों को इस महंगाई से राहत देने का क्या फॉर्मूला है जो लगातार पिछले छह महीनों से महंगाई की दर रिटेल इन्फ्लेशन सात प्रतिशत से ऊपर बना हुआ है, उससे लोगों को राहत देने का आपका क्या फॉर्मूला है? क्या आपका महंगाई से लोगों को राहत देने का एक ही फॉर्मूला है कि आटे पर पाँच परसेंट जीएसटी लगा दो? हमारा दूसरा सवाल है कि जब रुपया अपने निम्नतम लेवल पर आ चुका है डॉलर के मुकाबले, जब बेरोजगारी की दर गांवों में आठ प्रतिशत से ऊपर पहुंच चुकी है, जब रिटेल इन्फ्लेशन सात प्रतिशत पर है, मोदी जी और वित्त मंत्री जी, आप कोई इस पे अपना ब्लूप्रिंट, अपना इन समस्याओं से देश की अर्थनीति कैसे बाहर निकलेगी, इसका ब्लूप्रिंट देश के सामने क्यों नहीं रखते? क्यों मौन व्रत लिए हुए आप दोनों हैं? क्यों इन चीजों पर बात करने से कतराते हैं? तीसरा और महत्वपूर्ण बिंदु साथियों, जब रिजर्व बैंक कह रहा है कि अगले तीन महीने अर्थात जुलाई, अगस्त, सितंबर पिछले छह महीने से भी ज्यादा भयानक होने वाले हैं, क्योंकि पिछले छह महीने में एवरेज महंगाई दर थी सात दशमलव तीन प्रतिशत और आगे के तीन महीने का फोरकास्ट रिजर्व बैंक का सात दशमलव चार प्रतिशत का है, तो गवर्नमेंट के माइंड में क्या मेजर्स हैं वो देश के सामने क्यों नहीं रखते? हम याद दिलाना चाहेंगे कि जब कॉमन मासेस के लिए, जब मध्यम आय वर्गीय परिवारों के लिए, जब निम्न आय वर्गीय परिवारों के लिए can government bring relief to them, क्या उनके लिए कोई रिलीफ दिया जा सकता है? क्यों गवर्नमेंट और वित्त मंत्री और प्रधानमंत्री की जो एपैथी है लोगों के प्रति, we expect sympathy not apathy on for the common masses of our country.
छब्बीसवें वर्ष में आपके लोकप्रिय समाचार पत्र इंडिया दर्पण का प्रवेश। आप भेजते रहें अपने क्षेत्र की खबरें। और अधिक खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।